तो गाइस कैसे हो आप लोग? तो स्वैलो स्टार के Next in novel के एपिसोड नंबर 492 में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा कि सेक्टर बीस्ट का अटैक हो चुका होता है और वो अभी एक ट्रू गॉड के मिनिएचर यूनिवर्स पे अटैक कर रहा होता है। तो चलिए देखते हैं कि क्या लोग वो लोग मिलके उसको रोक पाते हैं या फिर नहीं। अब दिखाया जाता है फायरफ्लाई मास्टर को, जो कि वैनगार्ड के रूप में आगे बढ़ने लगता है, क्योंकि अगर वो ज़्यादा देर तक वेट करेगा तो वो मारा जाएगा। यहाँ पर उसके पास कोई भी टाइम नहीं बच पाएगा, जिसके कारण वो सब डिसाइड करते हैं कि वो सब आगे जाएंगे और वो सब उससे फाइट करने की कोशिश करेंगे। फायरफ्लाई ट्रू मास्टर को ही वैनगार्ड बनाया जाता है, जिसके बाद वो सब वहाँ निकल चुके होते हैं और हमें दिखाया जाता है सेक्टर beast Morosa को, जिसे एहसास हो जाता है कि यहाँ पे फाइनली बंदे आ ही गए हैं, जो डरपोक थे वो फाइनली सामने आ ही गए हैं। अब नाइन हेडेड डेविल मास्टर अपने ट्रू गॉड्स के ग्रुप को लेकर वहाँ पर निकल जाता है, जहाँ पर सेक्टर बीस्ट था। उसे देखकर पूरी तरह से वो लोग हैरान हो जाते हैं कि क्या क्या ये सच में सेक्टर बीस्ट है, क्योंकि वो बहुत ही पावरफुल था। अब सेक्टर बीस्ट भी कहता है कि क्या तुम यूनिवर्स ओशन के ट्रू गॉड्स हो और क्या तुम हमें यहाँ पे मारने आए हो। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है उन सभी बंदों को जहाँ पे नाइन हेडेड कहता है कि फायरफ्लाई ट्रू मास्टर तुम आगे जाओ, तुम जाकर उससे फाइट करना होगा। तो यहाँ पर फायरफ्लाई ट्रू मास्टर भी बहुत ज़्यादा घबरा रहा था कि आखिरकार मैं कैसे जाऊँ, और सेक्टर बीस्ट से कहता है कि सेक्टर बीस्ट आखिरकार तुम अपने नेस्ट में क्यों नहीं रहे हो, आखिरकार तुम मेरे मिनिएचर यूनिवर्स को आकर स्वैलो क्यों कर रहे हो, मैं तुम्हें मार दूंगा। लेकिन यहाँ पर तो सेक्टर बीस्ट को इससे ज़रा सा भी फर्क नहीं पड़ता और वो उसे चिढ़ाते हुए कहता है कि तुम मेरे खाना हो और मैं तुम्हें ना खाऊंगा तो कौन खाओगा। तो ये सुनकर वो देखकर पूरी तरह से गुस्सा हो जाता है, लेकिन वो पूरी तरह से डर भी रहा होता है फायरफ्लाई ट्रू मास्टर, क्योंकि वो जानता था कि ये कितने ज़्यादा पावरफुल थे। जिसके बाद वो भी यहाँ पे अटैक करने को तैयार हो जाता है और अपने गॉडली पावर को बर्न करके इस पर अटैक करता है। अब फायरफ्लाई मास्टर भर ही बहुत ही पावरफुल था, लेकिन सेक्टर बीस्ट उसके सामने बहुत ही पावरफुल था और वो उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जितने भी बंदे थे वो सभी उसकी तरफ देखने लगते हैं और अभी Firefly true master sector beast से थोड़ा हेड ऑन फाइट करने में सक्षम हो रहा पा था, जिसको देखकर वो कहते हैं लगता है कि यहाँ पर ये फायरफ्लाई ट्रू मास्टर फाइट कर पा रहा है और ये इसके पावर लेवल का ही है। अब Firefly true master universe ocean में एक मेडिकोर लेवल में आता है, जो कि सेक्टर बीस्ट से थोड़ा सा ही कमज़ोर था, जिसके कारण वो सब बात करने लगते हैं कि अगर हम लोग यहाँ पे मिलकर उन्हें हरा सकें तो यहाँ पे ऐसा ही होगा, और वो सबसे मदद मांगता है, जिसके बाद सभी मिलकर सेक्टर बीस्ट पे अटैक कर देते हैं ताकि वो उसे मार सके। अब दिखाया जाता है हमें सेक्टर मोरासा को, जो कि उन सब पे अटैक कर रहा था और तभी वो उन पे इनविंसिबल सोल अटैक कर देता है, जो कि उन सब की सबसे पावरफुल टेक्निक में से एक होती है।
और वो उन सब पे अटैक करते हुए सेक्टर बीस्ट कहता है कि तुम मेरा खाना हो, तुम ये बेहतर होगा कि तुम मेरा खाना ही बन जाओ। लेकिन हमें ट्रू गॉड्स को भी दिखाया जाता है जो कि उस पर अटैक किए जाता था, उसको घेरने लगते हैं, उसको नहीं जाने दे सकते थे। क्लोज कॉम्बैट, डिस्टेंस अटैक सारी चीज़ से उससे रोकने की कोशिश कर रहे, बाइंड कर रहे थे, हर एक तरीका आजमा रहे थे ताकि वो मोरोसा को मार सकें। लेकिन मोरोसा तो बहुत ही ज़्यादा पागल हो चुका था क्योंकि वो अभी एट ट्रू गॉड से घिरा हुआ था और यहाँ पे वो सच में पावरफुल थोड़ा सा कमज़ोर नज़र आ रहा था, लेकिन अभी तक सेक्टर बीस्ट ने अपने पूरी पावर को नहीं रिलीज किया होता है। और दिखाया जाता है कि वो सभी एट ट्रू गॉड्स मिलकर उस पर अटैक कर देते हैं ताकि उसे मार सके। लेकिन तभी दिखाया जाता है कि वहाँ पे सेक्टर बीस्ट कहता है कि तुम खाना हो तो बेहतर खाना ही रहो, और सेक्टर बीस्ट अपनी पावर का यूज़ करता है। सडनली वहाँ पे जितने भी ट्रू मास्टर होते हैं फायर फ्लाई वो ककून में बंद हो जाते हैं, मतलब समझ लो ककून वो लोग एक डब्बे के अंदर बंद हो जाते हैं, जो कि उसका सेक्टर बीस्ट का एक टेक्निक होता है। ये सेक्टर बीस्ट उन सबको किडनैप करके उनके मिनिएचर में उसको खाने लगता है। अब दिखाया जाता है उस ककून के अंदर फायरफ्लाई ट्रू मास्टर अंदर पागलों की तरह बंद होता है ताकि वो उसको तोड़कर निकल सके। वो उस पर अटैक करने लगता है लेकिन उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता क्योंकि यहाँ पर वो बहुत ही पावरफुल ककून था, जिसको देखकर 900 मास्टर भी अपने टीयर क्लाउ को लेकर उस पर अटैक कर देते हैं। लेकिन मोरोसा कहता है स्क्रैम तुम यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते, और वो अपनी बॉडी को बड़ा करके उस पर अटैक करने लगता है। ये पावर बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है। सेक्टर बीस्ट ऐसा लग रहा था कि वो रबड़ की तरह है, उस पर यहाँ पे कोई भी अटैक करो तो उस पर कोई भी असर ही नहीं हो रहा था। और हमें दिखाया जाता है कि वो पूरी तरह से उसको मारने लगता है। सेक्टर बीस्ट बहुत ही गुस्सा हो चुका था इन सब कारण, क्योंकि वो सब उसे घेर कर मार रहे होते हैं, जिसके कारण वो उन सबको मिलकर मारने लगता है अपने पूरी पावर से। और ये देखकर जितने भी ट्रू गॉड्स होते हैं वो पूरी तरह से डर जाते हैं और कहते हैं मुझे बचाओ, और वो वहाँ से भागने लगते हैं। अब दिखाया जाता है कि ये देखकर वो सब कहते हैं कि जल्दी करो, अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम सब हार जाएंगे। अब एक फायरफ्लाई ट्रू मास्टर तो वो ककून में था और बाकी बचे सेवन ट्रू गॉड्स जो हेल्पलेस थे और यहाँ पे परेशान भी हो रहे थे क्योंकि वो सब देख पाए थे कि यहाँ पर उनके पास कोई रास्ता ही नहीं था कि वो सेक्टर बीस्ट को मार सके और साथ ही में उस ककून को भी तोड़ सके। यहाँ पे वो कहते हैं कि शायद यहाँ पे बाहर से नहीं बल्कि अंदर से तोड़ा जाए तभी होगा। और दिखाया जाता है कि फायरफ्लाई ट्रू मास्टर वहाँ पे जोर से चिल्लाने लगता है, अपने साइज को बढ़ाने लगते हैं और यहाँ पे उसको तोड़ने की कोशिश करता है। यहाँ पर दिखाया जाता है कि सारे बंदे मिलकर उस पर अटैक करने लगते हैं, जिसके कारण ट्रेमेंडस अमाउंट्स ऑफ एनर्जी निकलती है और उसी को ब्लास्ट करके वो फायरफ्लाई ट्रू मास्टर बाहर निकलता है, जिसको कि उसने ककून को तोड़ दिया होता है। जिसके बाद कहते हैं जल्दी करो, हमें यहाँ पे मिलके उसको मारना होगा। और यहाँ पे दिखाया जाता है वो सही पूरी पावर का यूज़ करके पूरी अपने एट ट्रू गॉड मास्टर के कंबाइंड पावर को मिला के उन पर अटैक करने लगते हैं और कुछ ही सेकंड के बाद ये पूरी तरह से तबाह होने लगता है और यहाँ पे वो हंसने लगता है।
लेकिन दिखाया जाता है कि उस ककून को तोड़ने में ही उन सबकी 70 परसेंट पावर तक कंज्यूम हो गई थी, जो कि बहुत ज़्यादा थी। और हमें दिखाया जाता है सेक्टर बीस्ट को, जो देखकर कहता है कि तुम तो इंटरेस्टिंग हो, जो कि मेरे ककून को तोड़ दिए हो, लेकिन क्या कहा जाए, मैं तुम्हें खा कर ही रहूँगा और क्या तुम यहाँ से भाग सकते हो? नहीं। और वो उन पर अटैक कर देता है। सेक्टर बीस्ट यहाँ पे बहुत ही गुस्सा था और वो उन सभी एट पे अटैक करने लगता है, सबको मारने लगता है और सेक्टर बीस्ट बड़ी आसानी से उन सबका सामना करने लगता है और वो फायरफ्लाई ट्रू मास्टर पे अटैक करता है, जिसको देखकर फायरफ्लाई मास्टर पूरी तरह से डर जाता है और कहता है नहीं। और यहाँ पे नाइन डेमन भी उसको रोकने की कोशिश करता है, क्योंकि यहाँ पे सेक्टर बीस्ट उस पर लगातार अटैक किए जाता है और उसकी एनर्जी खत्म होती जा रही थी। और वहाँ पे दिखाया जाता है फायरफ्लाई ट्रू मास्टर पूरी तरह से डरने लगता है, क्योंकि सेक्टर बीस्ट बहुत ही पावरफुल अटैक कर रहा था और उसको मारने की कोशिश कर रहा था और उसकी एनर्जी मैनिपुलेट होकर गिरने लगती है। अब यहाँ पे हमें वॉइड में सेक्टर बीस्ट को दिखाया जाता है, जो कि यहाँ पे कहता है कि यहाँ पे मैं इन सबको मार दूंगा। वो गुस्से में होता है और हमें दिखाया जाता है सेक्टर बीस्ट ने फायरफ्लाई ट्रू मास्टर को वहीं पे मार दिया होता है, क्योंकि वहाँ पर तो उनकी 70 परसेंट पावर ऐसे ही खत्म हो गई है। 50 परसेंट पावर में आपकी अगर डाइंग बॉडी जल जाए तो यहाँ पे सिर्फ आपकी 10 परसेंट होगी, 70 में बहुत ही कम हो जाती है। और दिखाया जाता है कि जैसे ही सेक्टर बीस्ट उसको मारता है उसके मिनिएचर यूनिवर्स डिसइंटीग्रेट होकर के वहाँ से ख़त्म हो जाती है, जिसको देखकर कहता है कि क्या ऐसा कैसे हो सकता है, लगता है कि मैंने ट्रू गॉड को मारने पे यहाँ पे उसका यूनिवर्स ओशन में मिनिएचर यूनिवर्स गायब हो जाता है और अफसोस करने लगता है कि उसका एक खाना चला गया। वो कहता है मतलब ये हुआ कि अगर मैं ज़्यादा ट्रू गॉड्स को मारूंगा तो मेरी खाना खुद ही ख़त्म हो जाएगी, जिसके कारण वो कहता है कि चलो मैं यहाँ से इन सबको नहीं मारूंगा क्योंकि मुझे अपने खाने को नहीं नहीं छोड़ना है। जिसके बाद वो वहाँ से जाने लगता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है वो सही बंदों को, जहाँ वो कहते हैं क्या क्या तुम भागना चाहते हो, हम तुम्हें ऐसा नहीं करने देंगे। फिर हमें सीन चेंज कर स्टार टावर में Luo Feng को दिखाया जाता है, जो कि आगे जाने लगते हैं और यहाँ पे Luo Feng को भी खबर मिल जाती है कि यहाँ पर वो सब आगे जा रहे हैं और फायरफ्लाई ट्रू मास्टर मारे गए हैं। और यहाँ पे Luo Feng भी पूरी तरह से हैरान हो गया होता है। और इसी के बाद दिखाया जाता है थोड़ी देर बाद कहीं कि उन्हें न्यूज आता है Luo Feng को कि यहाँ पे सेक्टर बीस्ट भाग चुका है, जिसको देखकर वो पूरी तरह से हैरान हो गया था। अब तीसरे दिन में जब सेक्टर बीस्ट गायब हो गया था तो Luo Feng nine hundred devil master blood orchid ancestor वहाँ पे आ चुके होते हैं और वहाँ पे नाइन इमोटनेस मास्टर भी आगे पूछते हैं क्या हुआ, तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें बता देते हैं कि आखिर कैसे कैसे फाइट हुआ था। तो यहाँ पे हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे। Luo Feng nine immortals fire master Hong ये सभी आए हुए थे, सभी अपनी अपनी चीज़ें बताने लगता है कि कैसे वो इन सबको करने लगा, कैसे वो कैसे वो मिनिएचर यूनिवर्स को स्वेलो करने लगा, जिसको मैं डिस्कस नहीं करूँगा नहीं तो ये आपको बोरिंग लगने लगेगा। इसके कारण फिर वो और भी डिटेल्स बताते हैं कि कैसे वो फाइट किया था, कैसे वो कोकून में उसको बंद किया होता है। Luo Feng और बाकी ये सब सुनकर पूरी तरह से हैरान हो गए होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो डिटेल बताई गई थी उसके हिसाब से सेक्टर बीस्ट बहुत ही पावरफुल था। यहाँ पर ये सभी ऐसा ही था और जो सर अटैक था, अगर जिसके पास true god level will power नहीं होगी वो उस अटैक को झेल भी नहीं पाएंगे।
और ऐसा ही था। जिसके बाद कहता है कि वो यहाँ से भाग गया था, उसकी स्पीड ऑफ लाइट बहुत ज़्यादा फास्ट हो चुकी थी, टेन थाउजेंड से भी बहुत ज़्यादा पार। यहाँ पे उन्हें ये भी पता चलता है कि जो उसने भागने की टेक्निक यूज़ की थी उसमें हुआ क्या था कि वो अपने बॉडी को 99 पार्ट्स में यहाँ पे डिसइंटीग्रेट करके भागना, मतलब अपने बॉडी पार्ट्स को ही 99 पार्ट्स में टुकड़ों में तब्दील करके वहाँ से भाग गया था, जिसके कारण वो सब यहाँ भी निकल पाए थे। जिनमें से एक पार्ट्स तो यहाँ पे हमने उसको तबाह कर दिया था, लेकिन उसके रिमेनिंग 98 पार्ट्स वहाँ से डिसइंटीग्रेट करके भाग पाए थे। हम सब तो सिर्फ साथ ही थे, हम सब मिलके भी चाह कर भी उसको नहीं मार सकते थे। तो ये सुनकर वो सभी हैरान हो गए, क्योंकि यहाँ पे सेक्टर बेस्ड की जो भागने वाली टेक्निक होती है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है, क्योंकि वो अपने बॉडी पीसेस को 98, 99 पीसेस में तब्दील करके वहाँ भाग सकता था और यहाँ पे वो ऐसे ही होने लगता है। और सब लोग जानते थे ये सब चीज़ के। और Luo Feng कहता है कि इसलिए तो यहाँ पे ओरिजिनल माइंड ने इन सब के ग्रेट इंपॉर्टेंस दी थी। जिसके बाद वो लोग यहीं पे रहते हैं और उन्हें थोड़ा सा चिंता भी होने लगता है। और अब फिर हमें यूनिवर्स ओशन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सेक्टर बीस्ट होता है, जहाँ पे वो कहता है कि यहाँ पे मैंने अपने मील को ख़त्म तक नहीं किया। और वो सोचने लगता है, अफसोस भी मनाने लगता है और कहता है कि मुझे अपने आप को यहाँ पे किसी भी ट्रिगर्स को मारने से रोकना होगा, क्योंकि वो मेरे खाने को यहाँ पे मैं खुद ही तबाह करूँगा। वो कहता है कि मुझे अपने आप को बेड़ी से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर बनाना होगा। अब मैंने आपको बताया कि बेड़ी कौन था। बेड़ी उसके ही जैसा एक बंदा था जो कि सेक्टर बीस्ट था, वो भी उसके जितना पावरफुल था। दिखाया जाता है कि यहाँ पे यूनिवर्स ओशन में जितने भी ट्रिगर्स थे वो सभी रेडी हो चुके थे। जैसे यहाँ पे फिर से आएगा वो उसको मार देगा। Luo Feng ने अपने सारे बॉडीज को डिवाइड कर दिया होता है। Luo Feng remote ocean golden horn beast Mosa clansman. अब मोसा क्लैंसमैन ओरिजिनल यूनिवर्स में आया हुआ था ताकि वो वहाँ पे ओरिजिनल यूनिवर्स में कुछ हो तो वहाँ पे कर सके। Luo Feng ने अपने सारी ट्रेजर्स को अलग अलग टीम में बांट कर रख लिया होता है। और फिर हमें दिखाया जाता है मिल्की वे डायमेंशन का सीन, जहाँ पे जितने भी ग्रेट ह्यूमन बींग्स थे वो सभी टीचर का रिस्पेक्ट करते हैं। Luo Feng भी कहता है चलो आके बैठ जाओ। और दिखाया जाता है कि यहाँ पे कई सारे अंदर थे प्राइमा के और सिटी लेयर के ट्वेंटी डिस्पर्स थे। Luo Feng ने सोलह डिस्पर्स बना लिया होता है, जिनमें से लुओ निंग और फायर डॉम दोनों फर्स्ट और सेकंड डिस्पर्स थे। सोलह डिस्पर्स में से थर्टीन यूनिवर्स मास्टर्स बन चुके थे, दो यूनिवर्स नाइट्स और एक ट्रिगर लेवल पे आ चुका होता है। जिसके बाद Luo Feng उन सब की तरफ देख कर कहता है कि मुझसे कुछ भी पूछ सकते हो ताकि तुम अपने आप को पावरफुल बना सको। तो यहाँ पे डिस्पर्स Luo Feng से सवाल पूछने लगते हैं, जहाँ पे ऐसे ही आप लोग समझ लो लोकल सवाल थे नाइट्स लेवल की, जो कि ऐसे ही फालतू है, इन सबको जानने में टाइम वेस्ट मत करो। जिसके बाद Luo Feng उन सब के सवालों के जवाब देने लगता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि Luo Feng कई सारे टेन बेसिक्स लॉ के बारे में जान चुका था, eighty three top tier level seven techniques, light and water fire, इन सब चीज़ों के बारे में जान चुका था। Luo Feng बहुत ही ज़्यादा विद्वान हो चुका था। लूफेंग को हर एक चीज़ के बारे में पता थी। लूफेंग जानता था कि लेवल एट की टेक्निक को कैसे क्रिएट किया जा सकता है। यहाँ पे लूफेंग सबको इंस्ट्रक्ट कर रहा है। अब यहाँ पे लूफेंग अपने सिक्सटीन डिस्पल्स को यहाँ पे ज्ञान की बातें दे रहा था, उसको इंस्ट्रक्ट कर रहा था, लेकिन तभी सबको यहाँ पे एहसास हो जाता है कि सेक्टर बीस्ट आ चुका है, जिसके बाद लूफेंग कहता है जाओ लेसन खत्म हुआ और अपनी कॉम्प्रिहेंशन को यहाँ स्टार्ट करो। जिसके बाद वो सब चले जाते हैं। लूफेंग भी अपने स्टार टावर को लेकर उधर जाने लगता है और सभी यहाँ पे साइलेंस में होता है। सबको पता चल जाता है कि सेक्टर बीस्ट आ चुका है। यहाँ पे होंग कहते हैं कि इतने लंबे अरसे बाद ये डिसअपियर हुआ और फाइनली ये शो अप कर रहा है, आखिरकार ये इतने लंबे अरसे में क्या कर रहा था। जिसके बाद वो कहता है कि मैं ये डर, जिसके बाद फायर डॉम कहता है कि मैं यहाँ पे डर है कि यहाँ पे एक से ज़्यादा सेक्टर बीस्ट आ गया तो क्या होगा। अब यहाँ पे डरने की भी बात है क्योंकि यहाँ पे एक सेक्टर बीस्ट इतना पावरफुल है तो बिलियन सेक्टर बीस्ट कितने पावरफुल हो सकते हैं। अब भले ही बिलियंस नहीं हो लेकिन फिर भी यहाँ पे टाइम था। अब लूफेंग कहता है कि हमें वहाँ पे आने में तीन दिन का समय लगने वाला है, जिसके बाद हम लोग सेक्टर बीस्ट को मार सकते हैं। अब सब लोग उधर ही जाने लगता है। सेक्टर बीस्ट भी यहाँ पे कहता है फाइनली मैं इसको खा सकता हूँ। यहाँ पे वो उसको खाना शुरू कर देता है और हमें रैम्पेजिंग डेविल गॉड्स को दिखाया जाता है, जिसका में असल में ये मिनिएचर यूनिवर्स होता है और उसे भी पता चल जाता है, लेकिन वो भी क्या ही कर सकता है, वो भी तो कुछ नहीं कर सकता था, जिसके कारण यहाँ पे सेक्टर बीस्ट कहता है कि लगता है ये भी डरपोक है और दिखाया जाता है कि वो यहाँ पे उसको खाने लगता है और एक दिन खाकर भाग जाता है और वो वहाँ से निकल चुका होता है। जिसके बाद रैम्पेजिंग मास्टर डेविल गॉड को भी पता चल जाता है कि यहाँ पर उसको छोड़कर भाग गया होता है। यहाँ पे वो भी हैरान हो गया होता है और पहले तो वो भी पूरी तरह से हैरान था, लेकिन यहाँ पे वो देखता है कि क्या एक ही दिन में वो भाग गया और पहले तो वो बहुत ही अनलकी महसूस कर रहा था। दिखाया जाता है कि रैम्पेज डेविल गॉड सबको यहाँ पे मैसेज दे देता है कि यहाँ पे क्या उसके साथ हुआ और ये न्यूज़ चारों तरफ फैल चुकी होती है, जिसको सुनकर वो सभी हैरान हो जाते हैं कि आखिर ये कैसे हो सकता है। फिर लू फेंग को भी दिखाया जाता है, जहाँ पे लू फेंग को भी इस चीज़ की खबर मिलती है और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि उन सबको कोई ट्रबल वाली चीज़ पता चली होती है, जहाँ पे वो सोचने लगता है कि आखिर ये कैसे हो सकता है। और हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे वो इन सारी चीज़ों के बारे में बताने लगता है और वो कहता है लू फेंग लगता है ये बहुत ही बड़ा ट्रबल आने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कई सारे केटपिंग्स पे उन पे अटैक हो रहा है उन सबकी फैक्टर्स थ्री। अब ये सही था कि यहाँ पे मिनिएचर यूनिवर्स को एक दिन में नहीं स्वैलो किया जा सकता था, यहाँ पे वो उसको ट्रैप भी नहीं कर सकते थे। और यहाँ पे सेक्टर बीस्ट ने अब तक कमाल का दिमाग लगाया होता है, क्योंकि यहाँ पे वो जानता था कि वो कैसे सबको खा सकता है। वो जाएगा एक दो दिन तक खाएगा और निकल जाएगा, जिससे पहले कोई आए वो वहाँ से भाग जाएगा। जिसको सुनकर तो होंग ये सारे एक एक्सप्रेशन यहाँ पे हो जाते, क्योंकि यहाँ पर वो ऐसा ही कर रहा था, वो यहाँ पे सबको खाकर भाग जा रहा था और अपने आप को पावरफुल बना रहा था और ये उन सब के लिए बहुत ही खतरे वाली बात हो सकती है।
फिर ऐसे ही दिखाया जाता है, टाइम बीतने लगता है, दो महीने गुजर जाते हैं और सेक्टर बीस्ट फिर भी नहीं आता। सब लोग सोचने लगते हैं कि आखिर क्या हो रहा है और दिखाया जाता है कि एक ही झटके में आधा साल और पास हो जाता है, जबकि रैम्पेजिंग डेविल गॉड्स के मिनिएचर यूनिवर्स को सेक्टर बीस्ट ने स्वैलो किया था। और फिर हमें केओटिक वाइल्ड स्पेस में सेक्टर बीस्ट का लोकेशन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम वो कहता है कि मैंने रैम्पेजिंग डेविल गॉड्स के मिनिएचर यूनिवर्स को कंज्यूम किया था और मैंने अपने आप को स्ट्रेंथनिंग कर दिया था, मेरी पावर और भी स्ट्रॉन्गर हो गई और मैं सिंपली बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हूँ। जहाँ पे वही तरीका आजमा रहा था कि जाओ खाओ और भाग जाओ किसी के आने से ही पहले, जिसके कारण वो अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना सकता था। यही उसकी बहुत बड़ी चाल होती है, जिसके बाद वो निकल चुका होता है अपने डिलीशियस फूड को खाकर अपनी पावर को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। और अब फिर हमें दिखाया जाता है आई डेविल गॉड को, जो कि आराम से अपने पैलेस में बैठा हुआ था, उसे पता चल जाता है सेक्टर बीस्ट यहाँ आ गया और वो भी साई न्यूज़ को सभी तरफ फैला जाता है और Luo Feng को भी इस चीज़ के बारे में पता चल जाता है, सारे जितने पावरफुल बंदे थे उन सबको पता चल जाता है। Luo Feng भी उधर जाने लगता है और अब फिर हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे शॉर्ट मोमेंट में एविल डेविल गॉड यहाँ पे उसकी तरफ देखने लगता है, वो उसकी तरफ जाता है और कहता है सेक्टर बीस्ट मेरे टेरिटरी से भाग जा। यहाँ पे सेक्टर वो जो डेविल गॉड होता है वो यहाँ पे थोड़ी सी हिम्मत दिखाया होता है, क्योंकि अभी तक कोई भी बंदा नहीं था जिसकी जो मिनिएचर बस खाई जा रही है वो वहाँ पे जाके ऐसे फाइट करने की कोशिश करे, लेकिन हमें सेक्टर बीस्ट को दिखाया जाता है, क्या था पुलिस तुम यहाँ पे कर भी क्या सकते हो। यहाँ पे जो डेविल आया था डेविल गॉड वो असल में अपने ऑटोमन शिप में आया था ताकि वो उससे बचा सके। अब सामने थोड़ी ना जाएगा अकेले बंदे जो कि उसको एक झटके में मार दिया जाएगा और इसी कारण वो भी थोड़ा सा डर में होता है। और हमें दिखाया जाता है सेक्टर भी जो चिढ़ाते हुए कहता है कमज़ोर, तुम कितने ही कमज़ोर हो, यहाँ पे तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। अब यहाँ पे वो उसके सामने उसके मिनिएचर में उसको खाने लगता है, ऐसे ही टाइम बीतने लगता है और यहाँ पे एक ही दिन तक वो फिर यहाँ पे डिवॉर करता है और फिर भाग जाता है और ऐसे ही टाइम बीतने लगता है और ऐसे ही करते करते दिखाया जाता है कि हाफ ऑफ इंटरवर्स में ग्यारह साल पास हो जाते हैं। मतलब कि यहाँ पे ऐसे ही कर आता है, खाता और भाग जाता है, आध साल बाद आता है। यहाँ पे हमें दिखाया जाता है Luo Feng को जो कि इन सब के बारे में सोचने लगता है और कहता है कि यहाँ पे कैसे हो सकता है कि यहाँ पे वो आता है और यहाँ पे मेरी इन ग्यारह साल में एक बार भी उससे मुलाकात नहीं हुई। Luo Feng यहाँ पे फ्यूरियस था और उसे कहीं ना कहीं शक होने लगता है कि यहाँ पर कोई इन सारे ह्यूमंस, इन सारे यूनिवर्स ओशन में ही उस सेक्टर बीच के साथ मिला हुआ है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा ही था कि ऐसे ही ग्यारह साल में आकर एक बार भी मेरा उसके साथ इनकाउंटर क्यों नहीं हो रहा है। ज़रूर यहाँ पे उसकी जो लोकेशन है, मेरी लोकेशन वो सबको पता होगी। यहाँ पे Luo Feng भी सारे से बात करने लगता है। यहाँ पे ग्यारह साल में बीस बार ऐसा हो चुका था, लेकिन Luo Feng आज उस, आज तक उससे एक भी बार नहीं भिड़ा होता है। वो सभी इन सब के बारे में यहाँ पूछने लगता है और पूछने लगता है कि आखिर कौन हो सकता है, कौन हो सकता है वो ट्रू गॉड जो कि सेक्टर बीस से मिला रह सकता है। Thunder star master Jinjia emperor dragon rock ancestor, ये कौन हो सकते हैं, क्योंकि ये हमें बिट्रेट कर चुके होते हैं और यहाँ पे आखिर कौन हो सकता है।
सब लोग डिस्कशन करने लगते हैं कि आखिर क्या किया जाए, क्योंकि यहाँ पर कोई ना कोई स्पाई ज़रूर मौजूद है। और लू फेंग भी अपनी प्लान बनाने लगता है और कहता है कि मैं यहाँ पे अपनी जो अरेंजमेंट है उसको पब्लिकाइज करने वाला हूँ, जो कि असल में फेक होगी। लू फेंग अपने लोकेशन को अलग जगह बताएगा, लेकिन लू फेंग मौजूद कहीं और होगा। लू फेंग यही प्लान को फॉलो करता है और दिखाया जाता है ऐसे ही करके सब अपने अपने बॉडीज़ को ऐसे ही जगह आक देता है। हमें बीस्ट को दिखाया जाता है, सेक्टर बीस्ट को, जो कहता है मैं बहुत ही स्मार्ट हूँ, पावर भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। वो कहता है लगता है मुझे किसके जगह जाना चाहिए, वो सोचने लगता है। और यहाँ पे वो धीरे धीरे करके पावरफुल बंदों की तरह शिफ्ट हुआ था, मतलब पहले सबसे पहले वाले कमज़ोर बंदे थे जिसको यूज़ करके वो पावर से जितने लेवल अप होते जाएगा मतलब पावरफुल करते जाके उसके मिनिएचर यूनिवर्स को डिवोर करने लगता है। फिर हमें दिखाया जाता है वहाँ पे वो अपने पर्पल मून होली लैंड्स की तरफ टारगेट बनाता है इस टाइम पर होली लैंड में जहाँ पे वो उसको खाने वाला होता है। इसके बाद दिखाया जाता है कि सेक्टर बीस्ट उसी तरफ चला जाता है ताकि वो उसे खा सके। अब वो एक ही झटके में sector beast purple moon holy land में आ चुका होता है और वो वहाँ पे खाने वाले खाने के लिए आया होता है। या फिर हमें दिखाया जाता है पर्पल मून हॉन्चेस्टर को, जहाँ पे उसे पता था कि यहाँ पे वो आ चुका है वो सेक्टर बीस्ट, और वो भी इन सारे खतरों के बारे में जानता था कि यहाँ पे ये सब हो रहा था। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि वो इन सब के बारे में सोच रहा था। भी उनके बंदे आके बोलते हैं चेस्टर सेक्टर बीस्ट हमारी ज़मीन पे आ चुका है, जिसको सुनकर सभी पैनिक हो जाते हैं। इवन दो उनके पास hundred universe master two true gods बचे हुए थे, लेकिन फिर भी वो लोग यहाँ पे सेक्टर बीस्ट से फाइट नहीं कर सकते। यहाँ पे वो कहते हैं जाओ जल्दी जाओ उसे मारो, लेकिन वो सब कहते हैं एंचेस्टर हम उन सब का फाइट नहीं कर सकते हैं। जिसके बाद एक यूनिवर्स मास्टर कहता है एंचेस्टर भले ही हमारे पास ह्यूमंस के लिए बैड रिलेशनशिप है, लेकिन हम लोग यहाँ पे उनसे मदद मांग सकते हैं, क्या वो आएंगे? अब यहाँ पे वो लोग सोचने लगते हैं क्योंकि ये उनके लिए खतरे की घड़ी थी। जिसके बाद वो कहते हैं कि हमें जल्दी करना होगा, नहीं तो हमारी ये पर्पल मून होली लैंड के लिए बहुत ही खतरों की बात होगी। जिसके बाद लंचेस्टर तो यहाँ पे पर्पल मून लंचेस्टर पहले से लू फेंग से दुश्मनी रखते थे, वो ह्यूमंस को तबाह करने की कोशिश की होती, जिसके बाद वो कहते हैं डैम लू फेंग अब वो कुछ भी कर नहीं सकते। जिसके बाद अपसेट होते हैं कि आखिर क्या किया जाए। फाइनली यहाँ पे हमें सीन चेंज के लू फेंग का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पे लू फेंग को भी पर्पल मून होली लैंड्स के बारे में पता चलता है क्योंकि उसके मैसेज आए हुए होते हैं जहाँ पे वो सब बताते हैं। यहाँ पे लू फेंग पहले हैरान था कि आखिरकार पर्पल मून होली लैंड यहाँ पे मैसेज क्यों कर रहे हैं। और यहाँ पे मैसेज में सिंपल था कि यहाँ पे जब लू फेंग पढ़ता है तो मैसेज में था कि उन्हें बस सेक्टर बीस से डील करना है, जहाँ पे वो सब ऐसे ही करने थे। तो यहाँ पे लू फेंग कहता है कि चलो अपने एंचेस्टर को बोलो कि अगर मैंने वो कम टू ट्वेल्व के कंप्लेंट को दे दी तो मैं उनकी हेल्प करूँगा, वरना नहीं। अब यहाँ पे वो दोनों कंफ्यूज थे कि आखिरकार ये ट्रू कंप्लेंट क्या है। यहाँ पे है ट्रू जो है ट्रू गॉड और divine eye true master purple moon holy land से लू फेंग के लिए बात करने के लिए आए हुए थे। वो कंफ्यूज थे, लेकिन लू फेंग कहता जाओ अपने एंचेस्टर से बात करो, जिसके बाद वो अपने एंचेस्टर से बात करने लगते हैं और कहते हैं कि लू फेंग ऐसे ऐसे क्या कर कहना है, हमें क्या करना चाहिए।
वो हमें दिखाया जाता है पर्पल मून तो पहले यहाँ पे थोड़ा सा साइलेंस हो चुका था, लेकिन वो क्या था ठीक है मैं करता हूँ, ये सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं। जिसके बाद वो आकर Luo Feng को बता देते हैं, जिसके बाद Luo Feng भी मान जाता है और कहता ठीक है। जिसके बाद वो सभी वहाँ पर निकल चुके होते हैं। फिर मैं बाहर के सेक्टर बीस्ट को दिखाया जाता है जो कि उस पर्पल मून होली लैंड के मिनिएचर यूनिवर्स को खाने में लगा हुआ था और फाइनली दिखाया जाता है कि वो उसको भी खाकर एक दिन रहता है और भाग जाता है, जिसको देखकर वो पूरी तरह से हैरान हो जाते हैं। जिसके बाद वो अपने एंचेस्टर को बताता है कि वो जा चुका है, वो कहता है कि वो जा चुका है, जिसको सुनकर वो सभी हैरान थे, लेकिन यहाँ पे डरे हुए भी थे। और यहाँ पे क्योंकि उन्होंने Luo Feng से डील की हुई थी, यहाँ पे अगर उन्होंने Luo Feng को ट्रू ट्रेजर का कंपोनेंट नहीं दिया तो ये उनके लिए बहुत ही शर्मनाक बात होगी। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है एंड पर्पल एंचेस्टर को जो कि सारी चीज़ें कैलकुलेट करने लगा। अब Luo Feng भी उस तरफ जा रहा होता है जहाँ पे Luo Feng इन सब चीज़ों के बारे में बात कर रहा था, लेकिन तभी उसके पास मैसेज आता है जो कि पर्पल मून होली लैंड के तरफ से था। तो गाइस इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि क्या क्या वो लोग Luo Feng का वो कंपोनेंट देने वाले हैं या फिर नहीं, क्योंकि वहाँ पर से सेक्टर ईस्ट तो भाग चुका है, Luo Feng वहाँ पर जाके करेगा ही क्या। और अगर और अगर ऐसा होगा तो देखते हैं कि आगे Luo Feng purple moon holy land के साथ कैसा ट्रीट करने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।